जम्मू कश्मीर के sopore में CRPF की टीम पर आतंकी हमले में एक जवान शहीद हो गया, जबकि एक आम नागरिक की मौत हुई है। इस बीच एक ऐसी तस्वीर सामने आई है जिसने सबके दिल को छू लिया है। एक जवान आतंकियों की गोली से बचाने के लिए एक बच्चे को हाथ में लेकर उसे सुरक्षित स्थान पर ले जा रहा है। आतंकियों की गोलीबारी के दौरान आई यह तस्वीर तेजी से वायरल हो रही है। जवान इस फोटो में बच्चे से बात भी कर रहा है। बच्चे के चेहरे की मासूमियत और जवान की उससे बात करते हुए तस्वीर दिलों को छू रही है। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले आतंकियों ने एक CRPF जवान और एक पाँच साल के बच्चे की गोली मारकर हत्या कर दी थी। वाघमा के बिजबेहरा में हुई इस घटना में शामिल आतंकियों को जवानों ने मंगलवार को ढेर करके बदला ले लिया था। हाल के दिनों में सुरक्षा बलों की कार्रवाई में घाटी में कई आतंकी मारे गए हैं। जवानों की कड़ी कार्रवाई से बौखलाए आतंकी अब घाटी के मासूम लोगों को भी अपना निशाना बनाने लगे हैं और वे बच्चों को भी नहीं छोड़ रहे हैं।